किसान साथियों नमस्कार। हर रोज़ की तरह मैं आज फिर आपको एक ऐसा वीडियो पेश करने जा रहा हूँ, जो आप एक बकेट के अंदर गुलाबी गुलाबी पानी देख रहे हैं। यह कोई बाजारू उत्पाद या फिर बाजार से लाके कोई उत्पाद नहीं बनाया गया है। यह उत्पाद बनाया है मैंने पलाश के फूलों से, कनेर के फूलों से। इन दोनों को मिलाकर मैंने पोटास बनाया है, जो कि फूलों के रूप में जो होता है पोटास, वो पलाश और कनेर में बहुतायत में होता है। और मैं आपको बता दूँ, ये वेस्ट डीकम्पोजर के साथ बनाया और मैं आपको शीशी भी दिखा देता हूँ, बीस रुपये वाली वेस्ट डीकम्पोजर की शीशी। यह national centre of organic farming का उत्पाद है। माननीय कृष्ण चन्द्रा जी ने इसको किसान हित में डेवलप कराया और किया। यह शीशी आपको रसायन मुक्त करने के लिए आपकी एक पीढ़ी नहीं, आपकी आने वाली बहुत पीढ़ियों के लिए एक ही शीशी काफ़ी है। मैं जब से इस शीशी को उपयोग करने लगा हूँ किसान साथियों, आत्मीयता से कहना चाहता हूँ आप सभी को कि जो परिणाम मुझे पहले जिन उत्पादों को बनाने में नहीं आते थे, समय ज़्यादा लगता था, परिणाम न के बराबर, पर जब से वेस्ट डीकम्पोजर की सूचना मेरे तक पहुँची और मैंने इसको अपनाना चालू किया और उसके बाद मैंने हर एक उत्पाद, हर एक पहलू को जांचा, परखा, समझा और मैंने मेरे खेत को एकदम ऐसी स्थिति में ला दिया कि आज पाँव रखो तो अंदर धंस जाता है। केंचुए असंख्य छोटे छोटे कंकर वेस्ट डीकम्पोजर के साथ अपना मॉलिक्यूल्स तोड़ते दिख रहे हैं। फसल अच्छी, फसल की ग्रोथ अच्छी, फूटा और जिन्हें भी मैंने इनको इस्तेमाल करवाया बहुत शानदार उनको परिणाम आ रहे हैं। आज अपन चर्चा करते हैं इसी वेस्ट डीकम्पोजर के द्वारा निर्मित एक ऐसे उत्पाद की जो किसी भी फसल के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। किसान साथी अक्सर क्या करते हैं कि फसल को हरा कच दिखाने के लिए केवल नाइट्रोजन की पूर्ति करते हैं, यानी कि बाजार से पैसे खर्च करके यूरिया के कट्टे लाते हैं। किसान साथियों, आप नाइट्रोजन घर पे बना सकते हैं, फास्फोरस घर पे बना सकते हैं, यानी कि आपकी फसल के आवश्यक तत्व आप अपने घर पे बना सकते हैं। संपूर्ण जानकारी आप वीडियो के माध्यम से भी देख सकते हैं, पा सकते हैं। माननीय कृष्ण चन्द्रा जी के ऐसे असंख्य वीडियो यूट्यूब पर अपलोड हैं। उनका एक यूट्यूब चैनल है कृष्ण चन्द्रा जी के नाम से, उन्हें आप सब्सक्राइब करें और सारे के सारे वीडियो देखें कि आप घर के घरेलू आसपास के उत्पादों से जैविक खेती करने के उत्पाद बनाकर उपयोग करें, जिससे कि आपकी फसल को पूर्ण आवश्यकता न्यूट्रिएंट मिले। और आज इस वीडियो में जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, पलाश और कनेर के फूलों से मैंने तीन महीने इन फूलों को वेस्ट डीकम्पोजर के अंदर बोतलों में भर के रखा था। समय समय पर मैं इनको हिलाता था और अब गेहूँ में मध्यम अवस्था आ गई है। मध्यम अवस्था यानी कि कुछ समय बाद गेहूँ में बालियाँ बननी चालू होगी। पोटास की उपयोगिता गेहूँ में, वो सभी फ़सलों में पोटास की उपयोगिता है, लेकिन मैंने ये उत्पाद तैयार किया है गेहूँ और सरसों और जीरे के लिए। जीरे में इसका उपयोग तो पूरा कर नहीं पाऊँगा क्योंकि अधिक मात्रा में जीरा है, बहुत अधिक क्षेत्रफल में जीरा लगाया हुआ है। काफ़ी किसानों के सवाल आते हैं कि आप अपने जीरे का वीडियो डालें, लेकिन समय को ध्यान में रखते हुए मैं मेरा काम भी पूरा नहीं कर पाता हूँ। विस्तृत राजस्थान वो भारत के कहीं इलाकों से, भारत के बाहर से कहीं से भी ऐसे जो हिंदी भाषी देश है वहाँ से फ़ोन आते हैं और जानकारी प्राप्त करते हैं। ये एक किलो फूल मैंने इकट्ठे किए थे और पाँच लीटर वेस्ट डीकम्पोजर के अंदर इनको गला के रखा था। ऐसे मैंने कनेर के फूल, बिच्छू घास के फूल, पीली कनेर के फूल, ऐसे भी मैंने कई तरह के उत्पाद बनाए थे। और आज ये जो गुलाबी कलर का मैं आपको दिखा रहा हूँ इस बकेट के अंदर, यह पोटास और कई ऐसे सूक्ष्म तत्वों की पूर्ति करेगा। पोटाश की आवश्यकता फ़सल को जब होती है जब फ़सल के अंदर बालियाँ बन के दाने बनने चालू होते हैं। इसका प्रत्यक्ष रूप में परिणाम नज़र नहीं आता है देखने में। जब फ़सल पकने के बाद फ़सल के जो बीज अपने पास आते हैं उनमें इसकी चमक, साइज, आकार, दाने का वज़न, दाने का स्वाद बढ़ता है। तो किसान साथियों, अगर आपके पास पलाश के फूल, कनेर के फूल है तो आप इनसे बनाएँ पोटास, नहीं तो प्राकृतिक रूप से एक पत्थर होता है फेल्सपार, उसमें भी पोटास पाया जाता है। और पत्थरों के तत्व जो अगर आप इस्तेमाल करते हैं उसमें भी पोटास पाया जाता है। केले से भी आप पोटास बना सकते हैं। बिल्व पत्र जो बेल फल होता है जिसके फल को शंकर भगवान को पत्तों को चढ़ाया जाता है, आप उससे भी इसका उपयोग कर सकते हैं, जिसका बहुत बेहतर फ़सल में परिणाम आता है। मैं आपसे यही कहता हूँ कि जो भी उत्पाद अगर आपको चाहिए फ़सल को देने के लिए, आप केवल यूरिया के भरोसे, डीएपी के भरोसे न रह के सारे न्यूट्रिएंट दें, ताकि आपको बाज़ार से कोई ऐसा उत्पाद लाने की आवश्यकता ना हो। हाँ, मेहनत तो वैसे आप कर ही रहे हैं, मेहनत तो आप बाज़ार जाके यूरिया डीएपी लाते हैं, अगर वहाँ ना जाके आसपास की चीज़ों को इकट्ठा करें, बोतलों में भर के रखें, ड्रमों में भर के रखें और उसे ही आप माध्यम मानकर करें, तो मैं मानता हूँ, मेरा पूर्ण विश्वास है और मैं आपको गारंटी भी दे सकता हूँ कि अगर आप इसको लगातार एक साल तक तन मन धन से लगातार वेस्ट डीकम्पोजर के साथ ऐसे उत्पादों का निर्माण करके आप अपनी ज़मीन में, अपनी फ़सल में देते हैं, तो आप निश्चित रूप से, निश्चित रूप से रसायन मुक्त होंगे। मैं आप सभी को शुभकामना देता हूँ कि आप तुरंत अपने विचारों को बदलें, रसायन से मुक्ति पाएँ। मैं आपके साथ हूँ, आपको कोई दुविधा न हो इन उत्पादों को बनाने में। मैं मेरे नंबर दोहरा देता हूँ। फ़ोन उठाने में असमर्थ हूँ क्योंकि असंख्य फ़ोन रोज़ के आते हैं। आप व्हाट्सअप किया करें। मेरे WhatsApp number nine four six one six nine one nine double four. जी किसान साथियों, करिए व्हाट्सअप, आपका उत्तर आपको मिल जाएगा। धन्यवाद।